हेलो बच्चों, क्या हाल चाल है? भाई साहब आ गए हैं वापस और आज करेंगे बवाल और करेंगे धमाल, क्योंकि आज है WORK पावर एनर्जी का माइंड वाला मैप। और माइंड वाला मैप समझते हो, पढ़ने के बाद सब कुछ माइंड के अंदर आ जाना चाहिए। तो भाई साहब आज के लेक्चर के अंदर हमारी कोशिश है कि भैया WORK पावर एनर्जी जो है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, मतलब इसकी उपयोगिता लगभग आने वाले हर चैप्टर के अंदर आपको सफिशिएंट लेवल पर प्राप्त होती है, क्योंकि एनर्जी कंजर्वेशन एक ऐसी चीज है जो हर जगह आपको मिलेगी। मतलब फिजिक्स बोले तो एनर्जी, ये तो आपको देखना ही देखना है। तो भाई साहब चैप्टर की उपयोगिता बहुत शानदार है और बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए इस पूरे चैप्टर को बहुत अच्छे तरीके से अपने को समझना है और हर एक चीज को बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से दिमाग के अंदर बैठाना भी है। तो क्या है आज के लेक्चर की खास बातें और किन किन चीजों पे हम करेंगे चर्चा, तो पहले मैं आपको बता देता हूं। आज के लेक्चर में पूरा का पूरा WORK पावर एनर्जी हम लोग करने वाले हैं पूरी तरीके से रिवाइज, और उसके हर एक वैरायटी को हम लोग करेंगे रिवाइज। तो भाई साहब आप लोग बिल्कुल हो जाइए तैयार और कोशिश करिए कि अपने शॉर्ट नोट्स मेरे साथ साथ बना के चलिए, ताकि जो है वो आपका खुद का लिखा हुआ होना चाहिए। वो बात अलग है कि आप इसकी भी पीडीएफ प्राप्त कर सकते होंगे अपने pw के ऐप के साथ, आप pw की साइट के ऊपर मिल जाएगी। लेकिन मेरी ये मानना है, मेरा नहीं, मेरी नहीं, मेरा मानना ये है क्या कि भाई साहब अपने खुद के नोट्स हो तो ज्यादा अच्छा लगता है। तो कृपया करके खुद के साथ लिखते चलेंगे और हम आगे बढ़ते हैं। तो बिना किसी समय को बर्बाद किए आइए, जल्दी आइए, आज शुरू करने वाले हैं हम लोग। तो सबसे पहले बात करें WORK डन की। तो WORK डन क्या होता है? किसी भी फोर्स के द्वारा किया गया WORK डन किसी भी ब्लॉक पर, तो WORK डन क्या होता है पहले इस बात को समझिए। तो work done is a way to transfer और ट्रांसफॉर्म the energy. WORK done एक तरीका है जिस तरीके के माध्यम से आप किसी एक जगह से दूसरी जगह पर एनर्जी को ट्रांसफर या ट्रांसफॉर्म, एनर्जी का ट्रांसफर मतलब सेम स्टेट में जाना, काइनेटिक एनर्जी काइनेटिक के फॉर्म में गई, एक पार्टिकल आया टकराया, दूसरे को काइनेटिक एनर्जी प्राप्त हो गई, एनर्जी एक एनर्जी दूसरे के पास पहुंच गई, लेकिन सेम तरीके से पहुंच गई। एक और तरीका हो सकता है कि आपने इसको ऊपर की तरफ फेंका, काइनेटिक एनर्जी ऊपर गई और पोटेंशियल में परिवर्तित हो गई। तो WORK डन की अगर हम बात करें तो WORK डन एक तरीका है जिस तरीके से एनर्जी एक फॉर्मेट से दूसरे फॉर्मेट में परिवर्तित होती है या सेम फॉर्मेट में एक, एक से दूसरी बॉडी पर ट्रांसफर की जाती है। This is called as the work done. अब WORK डन को कैलकुलेट कैसे किया जाता है, तो WORK डन का बहुत बेसिक सा फॉर्मूला जो हम सभी लोगों ने पढ़ा हुआ है, that is W is equal to F dot D, that is force into displacement. Dot product का मतलब हो जाता है डी कॉस ऑफ थीटा। क्या मतलब है डी कॉस थीटा? मतलब डी बराबर डिस्प्लेसमेंट, किसका displacement? Displacement of point of application of force. और मेरे प्यारे बच्चों ये थीटा क्या होता है, we should very much clear about it कि थीटा जो होता है angle between force and displacement के होता है, याद रखिए।
आपने कहा सर इसकी कहानी क्या है? मैंने कहा देखो displacement of point of application of force है, मतलब सर जहां फोर्स लग रहा है उसी का डिस्प्लेसमेंट देखना होता है, ऐसा नहीं कि पूरी बॉडी के डिस्प्लेसमेंट से हमसे कोई खास लेना देना होता नहीं। आपने कहा कैसे? मैंने कहा तुम करते हो वॉकिंग, आपने कहा यस हम करते हैं वॉकिंग। मैंने कहा अगर तुम करते हो वॉकिंग तो बताओ जब तुम्हारे पैर धरती माता के कॉन्टैक्ट में होते हैं तो पैर का जहां कॉन्टैक्ट लगा हुआ है क्या वो पॉइंट डिस्प्लेस होता है जब तक उस पर फ्रिक्शन लग रहा होता है, जिसके कारण तुम आगे की तरफ बढ़ रहे हो। तो जब आप वॉक करते हो तो फ्रिक्शन के द्वारा किया गया WORK डन, अगर आप एक पैर को उठा के दूसरे पैर को उठा के ऐसे उठा उठा के रख रहे हो तो WORK डन बाय फ्रिक्शन कितना हो जाएगा? आप बोलेंगे शून्य हो जाएगा। वो बात अलग है कि आपकी बॉडी डिस्प्लेस हो रही है, लेकिन जिस पॉइंट पर फ्रिक्शन काम कर रहा है उसका डिस्प्लेसमेंट शून्य है। तो मेरे प्यारे बच्चों याद रखिएगा WORK डन कैसा होगा? जीरो होगा। जंपिंग की बात करेंगे उस केस में भी displacement of point of application of force कैसा है? जीरो है। जब तक नॉर्मल आपके पैर पे लग रहा है तब तक आप पैर आपका धरती पर टिका हुआ है। जब जैसे ही आपके पैर का पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट का डिस्प्लेसमेंट हुआ, नॉर्मल जीरो हो गया, मतलब वहां पर भी WORK डन कैसा हो जाएगा? शून्य के बराबर हो जाएगा, जीरो के बराबर हो जाएगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपको समझना है that D is the displacement of point of application of force. आपने कहा सर बिल्कुल ठीक बात है। मैंने कहा तो फिर नेक्स्ट पॉइंट पर आ जाओ, साइन ऑफ WORK डन। अगर हम WORK डन की बात करें तो WORK डन के साथ इन्वॉल्व होते हैं तीन तरीके के साइन। पहला साइन नहीं, इसको बोलते हैं जीरो, मतलब दो तरीके के तो साइन ही है, पहला पॉजिटिव और दूसरा निगेटिव। पॉजिटिव का मतलब क्या होता है? <clears throat> Positive का मतलब होता है जब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट इनके बीच का एंगल जीरो से लेकर नब्बे डिग्री के बीच में होता है, इसका मतलब होता है WORK डन हुआ है पॉजिटिव, मतलब फोर्स ने सिस्टम को एनर्जी दी है, energy is given to the system by the force. तो फोर्स क्या कर रहा है? सिस्टम को एनर्जी दे रहा है। अगर WORK डन निगेटिव हो जाए तो इसका मतलब angle between the force and displacement कितना हो गया? नब्बे से एक सौ अस्सी के बीच में हो गया। और अगर WORK डन नब्बे हो तो अगर एंगल नब्बे से एक सौ अस्सी के बीच में हो जाता है, मतलब फोर्स विरोधी हो जाता है, अपोज करने लग जाता है, डिस्प्लेसमेंट करने की चाहत नहीं रखता है, डिस्प्लेसमेंट के विरोध करने की चाहत रखता है, मतलब वो एनर्जी को एक्सट्रैक्ट करेगा, एनर्जी को कम करेगा, मतलब सिस्टम की एनर्जी डिक्रीज करेगी। तो energy is extracted out from the system by the force, और यहां पर energy is given to the system by the force. तो फोर्स यहां एनर्जी सप्लाई करेगा, यहां पर एनर्जी को बाहर निकालेगा, इसको बोलते हैं पॉजिटिव और निगेटिव ऑफ सिग्निफिकेंस। और उसके बाद आता है जीरो WORK डन। अगर हम जीरो WORK डन की बात करें तो जीरो का मतलब दो कहानी, या तो भैया डिस्प्लेसमेंट है ना हो, जैसा हमने पहले देखा नॉर्मल का WORK डन जंपिंग के केस में जीरो, फ्रिक्शन का WORK डन वॉकिंग के केस में जीरो, जब डिस्प्लेसमेंट हो ही नहीं रहा है। और दूसरा केस पॉसिबल है जब एंगल हो जाए नब्बे डिग्री, मतलब थीटा बराबर नाइंटी डिग्री। जनरल केस की बात करें, जितने भी सेंट्रीपिटल फोर्सेस की तरह जो भी फोर्स काम कर रहा होगा, सेंट्रीपिटल फोर्स कोई फोर्स नहीं है, याद रखिएगा। सेंट्रीपिटल फोर्स की तरह अलग अलग फोर्सेस जो है वो सेंट्रीपिटल फोर्स के फॉर्मेट में काम कर सकते हैं। जैसे घूमती हुई एक स्टोन अगर एक रस्सी से बांध के घुमा रहे हो तो वहां टेंशन उसको एक क्या दे रहा है, उसको सेंट्रीपिटल फोर्स का काम एक टेंशन कर रहा है। याद है हम लोगों ने बात की थी कि जब हम लोग मैरी गो राउंड स्कूल के अंदर बैठते थे और मैरी गो राउंड में ढकाढक ढकाढक नाचते थे, तो जब हम मैरी गो राउंड में अंदर ढकाढक ढकाढक नाचते थे तो वहां पर हम लोग खड़े होके दिखाते थे कि देखो हम गिर नहीं रहे हैं। जब हम खड़े हो रहे हैं और किसी चीज को नहीं टच कर रहे हैं और फिर हम मैरी गो राउंड में घूम रहे हैं, तो हमारे लिए सेंट्रीपिटल फोर्स कौन देता है? उसको क्या नाम देते हैं? उसको बोलते हैं फ्रिक्शन। याद आ रहा है कि friction is responsible for giving the centripetal force. धरती माता सन के चारों तरफ घूम रही है, तो बताओ वहां पर कौन सेंट्रीपिटल फोर्स है? तो आप बोलेंगे सर वहां पर ग्रेविटेशन एक सेंट्रीपिटल फोर्स की तरह काम कर रहा है। हमने बात की थी मौत के कुएं की। जब मौत के कुएं के अंदर एक राइडर लगातार गुड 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 घूम रहा है, गोल गोल चक्कर लगा रहा है, उस कंडीशन में नॉर्मल एक सेंट्रीपिटल फोर्स की तरह बिहेव करने लग जाता है। और नॉर्मल का एक कंपोनेंट अगर पूरा वर्टिकल है तो कंप्लीट नॉर्मल एक सेंट्रीपिटल फोर्स या सेंट्रल एक्सेलरेशन को प्रदान करता है, और जो भी फोर्स सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन को दे रहा होता है उसको हम सेंट्रीपिटल फोर्स का नाम दे देते हैं। तो work done by centripetal force मतलब जो भी फोर्स सेंट्रीपिटल फोर्स की तरह बिहेव कर रहा होगा उसके द्वारा किया गया WORK डन जो होगा बेटा वह शून्य के बराबर होगा, वह जीरो के बराबर होगा, राइट। अब यहां पर जैसे अगर एग्जांपल दे सेंट्रीपिटल फोर्स का, या ऐसे बहुत सारे केस हो जाते हैं, जैसे नॉर्मल की बात करें, अरे मेरे प्यारे बच्चों ये एमजी है, ये नॉर्मल है, और ये कोई बॉडी आगे की तरफ डिस्प्लेस कर जाती है तो इनके बीच का एंगल कितना हो गया? क्या इसको हम लोग बोलते हैं 90 डिग्री। अरे क्या स्पीड तेज है क्या? आराम से चल रहा है ना, समझ में आ रहा है पक्का? तो भैया आराम आराम से नहीं चलना है, तेज तेज चलना है, क्योंकि है mind map और जल्दी से करेंगे रिवाइज, इसलिए होगी थोड़ी सी तेज तेज बातचीत, तो क्या आपको समझनी है बड़ा तेजी से, क्योंकि बहुत ज्यादा समय नहीं, कम समय में ज्यादा आउटपुट निकालना है, इसलिए हम लोग करेंगे थोड़ा थोड़ा तेज तेज बातचीत ताकि हम लोग मैक्सिमम कंटेंट और मैक्सिमम वैरायटी को कवर कर सकें। तो भैया इस केस में भी नॉर्मल का WORK डन भी जीरो होगा और एमजी का WORK डन भी जीरो होगा, क्योंकि यहां पर नॉर्मल और एमजी दोनों डिस्प्लेसमेंट के परपेंडिकुलर हैं। ऐसे केसेस में नॉर्मल का WORK डन कैसा हो जाता है? शून्य के बराबर हो जाता है। यह बात आप सभी को याद रखनी है। कोई परेशानी वाली बात, कोई शंका वाली बात? आपने कहा सर नहीं, मैंने कहा तो फिर कैलकुलेशन ऑफ WORK पर आ जाते हैं। अगर हम WORK की कैलकुलेशन करें और अगर हमारा फोर्स कांस्टेंट नेचर का हो गया, मतलब फोर्स अगर कांस्टेंट है तो हम इसको दो तरीके से लिख सकते हैं, F into D cos theta और F cos theta into D। अगर हम F into D cos theta लिखते हैं, इसका मतलब हम लोग समझते हैं इस तरीके से कि force multiplied by displacement in direction of force. हमने बहुत सारे जगहों पर ऐसा किया कि mg लग रहा है तो हमें सिर्फ और सिर्फ वर्टिकल दिशा में कितना डिस्प्लेसमेंट, सिर्फ मुझे उस बात से मतलब है, मुझे कोई मतलब नहीं कि बॉडी का डिस्प्लेसमेंट कैसा हुआ है, किस दिशा में हुआ है, मुझे सिर्फ और सिर्फ इस बात का मतलब है कि अगर mg के WORK डन की बात हो रही है तो वर्टिकल दिशा में कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ है, सिर्फ वो चीज मैटर करेगी। तो अगर कोई फोर्स हॉरिजॉन्टली लग रहा है और लगातार हॉरिजॉन्टल फोर्स है, कांस्टेंट का मतलब याद रखिएगा डायरेक्शन भी और मैग्नीट्यूड भी, दोनों चीजें कांस्टेंट होनी चाहिए। कांस्टेंट का मतलब कभी भी मैग्नीट्यूड का कांस्टेंट होना नहीं होता है। डायरेक्शन भी होगी कांस्टेंट और मैग्नीट्यूड भी होगा कांस्टेंट, तब बोलते हैं उस फोर्स को कांस्टेंट, क्योंकि फोर्स है एक वेक्टर क्वांटिटी और कोई वेक्टर क्वांटिटी कांस्टेंट सिर्फ तभी रह सकती है जब उसकी दिशा भी सेम हो और मैग्नीट्यूड भी सेम हो। तो जैसे अगर हम यहां पर बात करें तो अगर कोई फोर्स हॉरिजॉन्टली लग रहा है, कैसे लग रहा है, हॉरिजॉन्टली लग रहा है, तो हमको कोई फर्क नहीं पड़ता कि उसका डिस्प्लेसमेंट वर्टिकल में कितना हुआ है, हमें सिर्फ इस बात से मतलब है कि उसका हॉरिजॉन्टल में नेट डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ है। ऐसे कई सारे क्वेश्चंस हम लोगों ने किए भी थे। जल्दी से यहां पर देखो, अगर एक फोर्स कंसिस्टेंट हॉरिजॉन्टल लगा और ये बॉब यहां से उठ के यहां चला गया, अगर ये बॉब यहां से यहां चला गया तो हमको कोई मतलब नहीं है। अगर ये आर रेडियस पर गया तो work done by force F कितना हो जाएगा? अगर ये फोर्स कॉन्स्टेंटली इस पर हॉरिजॉन्टल दिशा में लगा है तो हम लोग लिखते थे work done by force F कितना होगा, F into R, that is force multiplied by the displacement in direction of the force. इस बात को हम सभी लोगों को हमेशा हमेशा अपने दिमाग के अंदर बैठा के रखना है। अगर फोर्स हो जाए वेरिएबल, मतलब फोर्स अगर वेरिएबल टर्म्स में दिया जाए और कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम के टर्म्स में दे दिया जाए, तो एक जनरल फॉर्मूला जो हमको हमेशा दिमाग में रखना है कि फोर्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, dw बराबर F डॉट dr, और fx जो भी वैल्यूज दी गई हैं आप वहां पर पुट करिए, और लिमिट x1 से x2, x direction का फोर्स x दिशा के डिस्प्लेसमेंट के लिए जिम्मेदार है, y डायरेक्शन का फोर्स y दिशा के डिस्प्लेसमेंट के लिए जिम्मेदार है, और z दिशा का फोर्स z दिशा के डिस्प्लेसमेंट के लिए जिम्मेदार है। तो अगर हम यहां पर बात करें तो WORK डन के केस में हम fx के साथ x की लिमिट यूज करेंगे, y के साथ y की लिमिट और z के साथ z की लिमिट हम उपयोग करने वाले हैं। तो याद रखिएगा कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम के अंदर हम लोग बहुत सिंपल कैलकुलेशंस को अंजाम दे सकते हैं। इस पर बेस्ड बहुत सारे क्वेश्चंस हम लोगों ने किए भी हुए हैं, तो इनकी नॉर्मल प्रैक्टिस है, आपको करनी चाहिए क्योंकि क्वेश्चंस इस पर पूछे जा सकते हैं और बहुत ही आसान होते हैं, सिंपल इंटीग्रेशन होता है, कुछ खास लगता नहीं है, तो आप आसानी से इन क्वेश्चंस को कर सकते हैं। कुछ क्वेश्चंस आपसे ग्राफिकल बेस भी पूछे जाते हैं और हम सबको पता है कि WORK डन बराबर एफ डॉट डी आर मतलब फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट की बात हो रही है। तो अगर फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का ग्राफ दे दिया जाए तो इसका जो एरिया अंडर द कर्व होगा, क्या होगा बेटा, इसका जो एरिया अंडर द कर्व होगा किसका, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का, वो आपको बताएगा WORK डन। लेकिन एक है यहां पर अच्छी बात, बोलो क्या सर, ऊपर वाला एरिया पॉजिटिव होता है, मतलब ऊपर वाला एरिया WORK डन पॉजिटिव को दिखाता है और नीचे का जो एरिया होता है वो निगेटिव WORK डन को दिखाता है। इस बात को हम सभी बच्चों को पूरी तरीके से दिमाग के अंदर बैठा लेना है। लो हाँ या ना, बोल पक्की बात, सच्ची बात, कोई शंका आशंका, जल्दी से बोलो भाई लोग, पक्का बात है। अच्छा भैया, तो ये तो बेसिक बात हो गई, आपने कहा सर बिल्कुल हो गई। मैंने कहा तो नेक्स्ट पे आ जाओ। हमने कहा अब हम लोग अलग-अलग तरीके के WORK डन को देखने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम लोग WORK डन बाय स्प्रिंग की बात करते हैं और स्प्रिंग के जितने केसेस हैं उनको मैं कोशिश कर रहा हूं आपके साथ कवर करने की, ताकि हम एक एक साथ एक जगह पर सभी केसेस को खत्म करें, कवर करें और उनको बता सके कि उनके आपको WORK डन कैसे कैसे लिखने हैं। अगर हम WORK डन बाय स्प्रिंग की बात करते हैं तो स्प्रिंग के केस का जो WORK डन होता है दैट इज माइनस का हाफ ऑफ के एक्स फाइनल का स्क्वायर माइनस एक्स इनिशियल का स्क्वायर। एक बात हमेशा ध्यान रखनी है, अगर एक्स फाइनल बड़ा है एक्स इनिशियल छोटा है तो WORK डन निगेटिव होगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। WORK डन अगर एक्स फाइनल छोटा है और एक्स इनिशियल बड़ा है, मतलब बॉडी ज्यादा इलोंगेशन से कम इलोंगेशन पे आ रही है या ज्यादा कंप्रेशन से कम कंप्रेशन की तरफ आ रही है, तो वर्क डन बाय स्प्रिंग कैसा होगा? पॉजिटिव। तो याद रखिएगा, अगर work done by spring negative कब होगा? अगर स्प्रिंग को कंप्रेस या इलोंगेट किया जा रहा है फर्दर, जिस स्टेट पर है उससे फर्दर कंप्रेशन या फर्दर इलोंगेशन किया जाएगा तो वर्क डन बाय स्प्रिंग कैसा होगा? निगेटिव होगा, क्योंकि जो स्प्रिंग है वह उसका विरोध करेगी। स्प्रिंग हमेशा किसका विरोध करती है? स्प्रिंग हमेशा बदलाव का विरोध करती है। और ये हो गए हैं मोहब्बत के अमिताभ बच्चन, इन्हें बदलाव पसंद नहीं। स्प्रिंग अपनी नेचुरल लेंथ पर रहना पसंद करती है, उससे कहा मुझे बदलाव पसंद नहीं है। अगर तुम उसे कंप्रेस करोगे या फर्दर और कंप्रेस करने की कोशिश करोगे, इलोंगेट करोगे या इलोंगेशन से और इलोंगेट करने की कोशिश करोगे, तो वह हमेशा उसका विरोध करेगा, और विरोध का मतलब होता है निगेटिव वाला वर्क डन, मतलब निगेटिव वर्क डन होगा। ये याद रखने की बात है। नेक्स्ट पॉइंट आता है वर्क डन पॉजिटिव कब होगा स्प्रिंग का? जब भी स्प्रिंग अपने मीन पोजीशन की तरफ आ रही होगी, मतलब कंप्रेस स्टेट या इलोंगेटेड स्टेट से मीन की तरफ आएगी, मतलब लेस कंप्रेस स्टेट या लेस इलोंगेटेड स्टेट में आएगी, तो work done by spring positive होगा, क्योंकि वो उसका सपोर्ट करेगी, वो चाहती है कि परिवर्तन ना हो, नेचुरल लेंथ पर रहा जाए। इसका ध्यान रखना है। अगर हम यहां पर बात करें स्प्रिंग को काट दिया जाए तो इसकी बात होती है डिवीजन ऑफ स्प्रिंग। अगर स्प्रिंग को काट दिया जाए तो हमको पता है K into L L, L is equal to constant, मतलब K is the spring constant and L is called as the length of the spring. तो K into L का प्रोडक्ट जो होता है वो हमेशा कैसा होता है बच्चे? कांस्टेंट के बराबर होता है। तो अगर इस स्प्रिंग को काट के इसकी लंबाई L1 कर दी जाए तो इसका स्प्रिंग कांस्टेंट K1 कितना होगा? तो we can very simply say that K1 L1 should be equal to capital K into capital L, मतलब K into L की वैल्यू जो है वो हमेशा कांस्टेंट रहेगी, तो K1 की वैल्यू हो जाएगी KL अपॉन L1। ये बात हम सभी लोगों को दिमाग में रखनी है, ये इंपॉर्टेंट भी है और पूछा भी जा सकता है। नेक्स्ट आता है कॉम्बिनेशन ऑफ स्प्रिंग। अगर स्प्रिंग को कॉम्बिनेशन के फॉर्मेट में यूज किया जाए तो इसको हम बोलते हैं पैरेलल कॉम्बिनेशन। पैरेलल कॉम्बिनेशन के और भी फॉर्मेट्स हो सकते हैं, वो मैं भी आपको दिखाता हूं दूसरे फॉर्मेट्स और क्या-क्या है। अगर हम यहां पर बात करें तो this is very simply called as parallel combination of the spring. इस केस में के इक्विवेलेंट की वैल्यू कितनी होती है? K1 प्लस K2 के बराबर आ जाती है। और अगर इसकी बात करें जब एक दूसरे के साथ जुड़े होते हैं, इसको बोलते हैं सीरीज कॉम्बिनेशन। क्या बोलते हैं बच्चे इसको? सीरीज कॉम्बिनेशन। और इसको हम बोलते हैं बच्चा पैरेलल कॉम्बिनेशन। इस केस में स्प्रिंग कांस्टेंट हो जाता है one upon K equivalent is equal to one upon K one plus one upon K two. इसकी खासी उपयोगिता हमको सिंपल हार्मोनिक मोशन में ज्यादा पड़ती है, वर्क एनर्जी में थोड़ी सी कम पड़ती है, लेकिन ठीक है, याद रहे तो अच्छा रहता है। इसके बाद आता है maximum elongation in the spring. अगर किसी भी ब्लॉक एम को यहां से सडनली रिलीज कर दिया जाए, छोड़ दिया जाए और ये ब्लॉक सडनली नीचे बड़बड़ करता हुआ नीचे की तरफ गिरे, तो इसके अंदर मैक्सिमम इलोंगेशन कितना होगा फ्रॉम द रिलैक्स स्टेट अगर इसको छोड़ा गया है तो मैक्सिमम इलोंगेशन जो हो जाता है that is defined as two M G by K. कितना हो जाता है मेरे प्यारे बच्चों? 2 mg upon K। तो maximum elongation in the spring because of the mass m that is called as 2 mg by K। और यहां से एक बात दिमाग में रखनी है कि एक मास m स्प्रिंग के अंदर मैक्सिमम कितना फोर्स प्रोड्यूस कर सकता है, वो बात हम लोगों ने कई बार उपयोग भी की हुई है, कई बार उपयोगिता आती भी है कि क्या एक मास एम इस स्प्रिंग के थ्रू किसी अब बड़े मास को उठा सकता है? आपने कहा यस उठा सकता है। कितने बड़े मास को? तो आपने बोला सर ये मैक्सिमम इलोंगेशन पैदा कर सकता है टू एम जी बाई के का, मतलब मैक्सिमम फोर्स कितना पैदा करेगा, के इंटू एक्स मैक्सिमम की वैल्यू होती है टू एम जी। तो force in the spring, force in the spring जो मैक्सिमम हो सकता है इसकी वैल्यू हो जाती है टू एम जी। मतलब एक मास एम अपने से दुगने वजन का फोर्स एक स्प्रिंग के माध्यम से एक इंस्टेंट पर पैदा कर सकता है, for instant, for the moment वो पैदा कर सकता है जिस इंस्टेंट पर इस पर मैक्सिमम इलोंगेशन हो रहा होगा। मैक्सिमम इलोंगेशन के बाद ये बॉडी लगातार वाइब्रेट करती है, ऐसे ऐसे हिलती है, इसको हम बोलते हैं सिंपल हार्मोनिक मोशन, जो हम आगे आने वाले चैप्टर्स के अंदर समाप्त करेंगे या आप उसके mind map में देखेंगे। लेकिन अगर बेसिक बात की जाए तो मैक्सिमम इलोंगेशन कितना होता है, टू एम जी बाई के। ये बात हम सभी बच्चों को दिमाग में रखनी है। <clears throat> अब यहां पर फर्दर कॉम्बिनेशन की बात की जाए, अगर एंगुलर कॉम्बिनेशन ऑफ स्प्रिंग की बात कर ली जाए, किसकी बात कर ली जाए, एंगुलर कॉम्बिनेशन ऑफ स्प्रिंग, जैसे ये 120, 120, 120 डिग्री पर दे दिया जाए, तो अपने को पूछा जाए कि क्या होगा इस केस में, किस तरीके से स्प्रिंग वाइब्रेट करेगी और किन-किन तरीके से हमको इसकी वेलोसिटीज को देखना है। अगर इसको मैंने एक्स लेंथ से कंप्रेस कर दिया तो ऐसे भी कुछ सिचुएशंस में आपसे फोर्सेस या वेलोसिटीज पूछी जाती है या जा सकती हैं। तो ऐसे केसेस में अगर हम कॉम्बिनेशन की बात करें तो वी कैन वेरी सिंपली से कि अगर ये वाला ब्लॉक ऊपर की तरफ एक्स वाइब्रेट करता है तो हम तीनों स्प्रिंग की दिशा बना देते हैं। तो अगर ये वाली स्प्रिंग, ये पार्टिकल यहां से एक्स दूरी डिस्प्लेस करेगा, तो जैसा कि हम देख सकते हैं कि बेटा ये वाला एंगल यहां से मिड से जाएगा तो 60 डिग्री, ये वाला यहां से एंगल मिड, मिड से जाएगा तो ये एंगल ऑल्सो 60 डिग्री। तो हम बोल सकते हैं अगर ये वाला एंगल 60 डिग्री है तो इस स्प्रिंग में, मतलब इसको अगर मैं स्प्रिंग नंबर 1 बोलूं, इसको स्प्रिंग नंबर 2 बोलूं और इसको स्प्रिंग नंबर 3 बोलूं, तो हम बोल सकते हैं अगर इस स्प्रिंग को एक्स से कंप्रेस किया जाएगा तो इस वाले स्प्रिंग में, मतलब ये तो हो गई फर्स्ट और ये हो गई बेटा सेकंड। तो अगर सेकंड स्प्रिंग का इलोंगेशन पूछा जाए तो x2 will be equal to x cos 60 degree. तो elongation in the second spring x cos 60 हो जाएगा। सिमिलरली इधर का एंगल भी 60 डिग्री अगर है तो elongation in the third spring x3, that is the elongation in the third spring, it is also equal to x cos 60 degree. ये छोटी है मगर मोटी बातें, क्योंकि कई बार इसमें हम लोग ज्योमेट्री लगाने लग जाते हैं और थोड़ा सा अपने आप को कॉम्प्लिकेट कर लेते हैं। यहां पर हम इस कंडीशन को एज्यूम करके चलते हैं कि x is very very small. तो याद रखिएगा हम इस कंडीशन की बात करते हैं यहां पर कि x is very very small. तो हम इजीली कितनी एनर्जी या कितना इलोंगेशन किस स्प्रिंग में आएगा वो भी हम यहां से आसानी से देख सकते हैं। इसके बाद एक और बड़ा इंपॉर्टेंट सी कंडीशन आती है जिसको हम बोलते हैं maximum elongation for sudden force. जैसे अगर हमसे बात की जाए कि बेटा यहां पर कोई एक स्प्रिंग लगी हुई है और ये स्प्रिंग अभी अपनी नेचुरल लेंथ पर नहीं है, इक्विलिब्रियम पोजीशन पर है। इक्विलिब्रियम पोजीशन का मतलब क्या होता है बच्चे, यहां पर ऊपर लगने वाला फोर्स के एक्स और नीचे लगने वाला फोर्स एम जी, ये आपस में बैलेंस स्टेट पर है, इसको बोलते हैं इक्विलिब्रियम पोजीशन। तो इक्विलिब्रियम पोजीशन का मतलब क्या हो गया, एक्स बराबर कितना होगा, एम जी बाई के, राइट। और अगर आपसे बोला जाए अगर ये लिफ्ट अचानक से ऊपर की तरफ एक्सिलरेट कर गई, क्या हो गया बच्चे, ये अचानक से ऊपर की तरफ एक्सिलरेट कर गई, तो आपसे पूछा जाए find maximum elongation in the spring, क्योंकि जैसे ही ऊपर की तरफ एक्सेलरेट करेगी तो हम इस फ्रेम में बोल सकते हैं कि इसके ऊपर एक सूडो फोर्स नीचे की तरफ लगेगा and that is equal to M A. और अगर ये सूडो फोर्स नीचे की तरफ लगेगा तो ये अचानक से लगने वाला फोर्स है तो अचानक से झटके के साथ नीचे लेकर जाएगा। तो अगर आपसे पूछा जाए एक्स मैक्स, तो इट इज इक्वल टू, हमेशा याद रखिएगा two F sudden upon K, but कहां से, from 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 given position, जिस पोजीशन से आपने लगाया है वहां से इलोंगेशन होगा। तो पहला elongation already mg by K था और सडन फोर्स कितना लग गया, एम ए बाई के। तो अगर हम यहां से बात करेंगे इस पोजीशन के बाद जो मैक्सिमम इलोंगेशन होगा वो हो जाएगा टू एम ए अपॉन के। तो अगर हम यहां पर बोले तो एक्स नेट जो आ जाएगा, total elongation at maximum stage कितना हो जाएगा, आप बोलेंगे सर एम जी बाई के तो पहले से ही था, plus two M A by K और आ गया। तो ये बात आप सबको दिमाग में रखनी है कि जो भी फोर्स सडन लगेगा उसका दुगना टू एफ बाई के उतना इलोंगेशन उस स्प्रिंग में पैदा हो जाएगा। कहां से, जिस स्टेज पे दी गई उस स्टेज से, मतलब ये पहले एम जी बाई के पे थी तो M G by K plus two M A by K पर हो जाएगा। ये बात आप लोगों को याद रखनी है और ये बात हम वर्क एनर्जी थ्योरम से प्रूव भी कर पाते हैं। तो ये छोटी छोटी स्प्रिंग के केसेस जो थे वो हमने यहां पर देखे। अगर हम इसी तरीके से स्प्रिंग के बाद अगर हम बात करें फ्रिक्शन के केसेस की, तो हम बोल सकते हैं वर्क डन बाय फ्रिक्शन की बात करें तो वर्क डन बाय फ्रिक्शन अगर देखा जाए तो it is very simply defined as minus का म्यू एम जी। अगर हम दो ब्लॉक के केस में बात करते हैं तो हम सभी ने देखा कि फ्रिक्शन एक पर पॉजिटिव और एक पर निगेटिव काम करेगा, तो फ्रिक्शन का वर्क डन हमेशा निगेटिव हो ऐसा नहीं है, फ्रिक्शन का वर्क डन हमेशा पॉजिटिव हो ऐसा नहीं है। फ्रिक्शन पॉजिटिव और निगेटिव दोनों ही तरीके के वर्क डन कर सकता है किसी भी ब्लॉक के ऊपर। तो याद रखिएगा बेसिक सी बात, फ्रिक्शन का वर्क डन ऊपर वाले ब्लॉक पर माइनस का म्यू एम जी डी वन होगा और नीचे वाले ब्लॉक पर तो work done by friction on upper block.
ये हो जाएगा माइनस का mu M G D one. और अगर हम यहां पर लोअर पर बात करें तो work done by friction on lower block कितना हो जाएगा, नीचे वाले ब्लॉक पर कितना हो जाएगा, तो प्लस, ओहो माइनस का नहीं प्लस का mu M G D two. अगर मैं नेट की बात करूं तो हमेशा बोलेंगे द नेट WORK डन हो जाएगा माइनस का mu M G D one minus D two. और यहां पर अब हमको दो बातें दिमाग में रखनी है कि अगर स्टैटिक फ्रिक्शन होता है मतलब डिस्प्लेसमेंट डी वन बराबर डी टू के होगा। अगर दोनों स्टैटिक फ्रिक्शन मतलब दोनों साथ साथ चल रहे हैं, मतलब दोनों में कोई रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट नहीं है, तो अगर हमसे पूछा जाए स्टैटिक फ्रिक्शन है तो डी वन बराबर डी टू होगा, तो नेट WORK डन शून्य के बराबर हो जाएगा। तो in case of static friction जब नेट WORK डन जो होता है वो जीरो के बराबर होता है। लेकिन अगर हम लोग काइनेटिक फ्रिक्शन की बात करें तो काइनेटिक फ्रिक्शन पर एक बात हमेशा याद रखिएगा कि बेटा जो बॉडी फ्रिक्शन हमेशा उसका विरोध करता है जो तेज चलती है, जो तेज चलती है मतलब जिसका डिस्प्लेसमेंट ज्यादा होगा, तो हमेशा निगेटिव WORK डन उसी के ऊपर होगा जिसका डिस्प्लेसमेंट ज्यादा हो रहा होगा, क्योंकि फ्रिक्शन का नेचर क्या है, विरोध करने का, किसका, जो अलग होना चाहती है। और अलग कौन होना चाहता है, तो आप क्या बोलोगे सर अलग तो वही होना चाहता है जो तेज भागने की कोशिश कर रहा है। तो आप बोलेंगे फ्रिक्शन उसका विरोध करेगा, मतलब फ्रिक्शन हमेशा उसका विरोध करता है जो तेज चल रहा होता है, जो अलग होने की कोशिश कर रहा होता है। तो हमेशा याद रखिएगा निगेटिव WORK डन हमेशा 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 ज्यादा आएगा in compare to the positive in case of kinetic friction. तो काइनेटिक फ्रिक्शन का मतलब हो गया, तो आपने बोला सर इसका मतलब displacement D one greater than D two होगा, तो work done by kinetic friction जो होता है वो कैसा होता है, निगेटिव होता है नेट WORK डन। और इसको हमने कैसे याद दिलाया था, हमने आपको बताएगा अगर रगड़िंग होगा, अगर रगड़िंग होगा तो हीट पैदा होगा, और हीट पैदा तो एनर्जी बाहर, इसका मतलब एनर्जी लॉस हुआ होगा। तो WORK डन बाय फ्रिक्शन की अगर हम बात करें तो हम बोल सकते हैं कि इस केस में भी जो WORK डन होगा फ्रिक्शन का, अगर काइनेटिक फ्रिक्शन है मतलब अगर रगड़िंग हुई, तो अगर रगड़िंग हुई तो एनर्जी लॉस हुई, मतलब हाथ गर्म हुए, इसका मतलब एनर्जी खत्म हुई होगी, एनर्जी लॉस हुई होगी। इसी तरीके से बात आती है फ्रिक्शन की किसी भी कर्व्ड सरफेस पर। एक कंडीशन बड़ी इंपॉर्टेंट होती है that force must be tangential. अगर यहां पर एक ब्लॉक को एक टेंजेंशियल फोर्स को लगाते हुए, टेंजेंशियल फोर्स को लगाते हुए इस ब्लॉक को इसके ऊपर लेके जाया जाता है, तो अगर फोर्स इज टेंजेंशियल, अगर फोर्स टेंजेंशियल है, अगर फोर्स टेंजेंशियल है, अगर फोर्स टेंजेंशियल है, अगर फोर्स टेंजेंशियल है, कैसा है बच्चा, फोर्स है टेंजेंशियल, तो याद रखिएगा WORK डन बाय फ्रिक्शन हो जाएगा mu m g into x, that is minus sign के साथ, तो माइनस का mu m g into x के बराबर हो जाएगा। और ये बात आप सब लोगों को हमेशा याद रखनी है कि एक्स होता है प्रारंभिक और अंतिम पोजीशन के बीच की हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट। तो एक्स क्या हो जाता है, horizontal displacement between initial and final position, horizontal displacement between initial and final position. Okay, ये हुई ना बात, ये हुई ना बात। अच्छा सर ये बात समझ में आ गई, मैंने कहा यस ये बात तुमको समझ में आती है। तो अब एक लास्ट पॉइंट फ्रिक्शन का और समझ लो, उसके बाद अपनी काम हो गई। जल्दी से इसको दिमाग में बैठा लो, बोलो आया क्या, पक्की बात। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर हम बात करते हैं work done by friction on block, work done by friction on block, तो बेटा अगर किसी भी ब्लॉक पर फ्रिक्शन का एक, मतलब फ्रिक्शन का एक पेयर, मतलब या तो एक्शन या रिएक्शन की बात की जाए, उसका WORK डन पूछा जाए, तो जैसे कोई भी बॉडी है, ये बॉडी जैसे एक एचसीवी का क्वेश्चन हम लोगों ने किया था अगर याद हो, तो ये ब्लॉक ऐसे गया और यहां से घूम के ऊपर आ गया, राइट। तो भैया WORK डन बाय फ्रिक्शन कितना होगा, तो आपने कहा sir work done by friction, अगर ये ब्लॉक यहां से चलता हुआ नीचे आया, टकराया, यहां पर स्प्रिंग लगी हुई थी, टकरा के ऊपर आ गया और यहां पर पहुंच गया। तो इस दौरान हमेशा याद रखिएगा कि अगर बॉडी मूव कर रही है, बॉडी चल रही है, तो फ्रिक्शन उसका विरोध करेगा, WORK डन निगेटिव होगा। तो अगर हम बात करें work done by kinetic friction, किसके द्वारा, काइनेटिक फ्रिक्शन ऑन ब्लॉक, किसी भी ब्लॉक पर, तो आप बोलेंगे सर अगर काइनेटिक फ्रिक्शन की बात कर रहे हैं ऑन मूविंग ब्लॉक पर, तो ये हो जाएगा माइनस का mu m g into distance travelled. सीधे सीधे लिखा जा सकता है, हम उसको डिस्टेंस ट्रेवल्ड के करस्पॉन्डिंग लिख सकते हैं। किसका, work done by kinetic friction, जो उसका विरोध कर रहा है, याद रखिएगा विरोध करने वाला काइनेटिक फ्रिक्शन की हम बात कर रहे हैं। एक ब्लॉक को आप इस इंक्लाइन प्लेन पे फेंक देते हैं, तो यह फ्रिक्शन का जो WORK डन होगा वह आप नीचे आए और ऊपर जाएं, कैसे भी जाएं, फ्रिक्शन हमेशा विरोध में लग रहा होगा, तो डिस्प्लेसमेंट से ज्यादा आप सीधे सीधे डिस्टेंस ट्रेवल निकालकर भी काम कर सकते हैं। और यह है बहुत शानदार वाली जुगाड़, इसको अपने दिमाग में रखना है। तो WORK डन बाय फ्रिक्शन हमेशा कैसा होता है बेटा, माइनस का mu m g into, sorry यहां पर म्यू एम जी कॉस थीटा हो जाएगा, माय मिस्टेक, क्योंकि यहां पर फ्रिक्शन जो होगा वो mu m g cos theta के करस्पॉन्डिंग होगा, normal reaction m g cos theta होगा। अगर normal reaction mu m g होता तो म्यू एम जी लिख देते, राइट। तो अगर हम यहां पर बात करें तो फ्रिक्शन के द्वारा जो भी WORK डन किया जाएगा तो we can very simply say minus का फ्रिक्शन इनटू डिस्टेंस ट्रेवल्ड। अरे बोल चमका क्या, पक्का चमका, दूर दूर से चमक गई बातें, इसमें कोई परेशानी वाली बात है, इसमें कोई शंका वाली बात है, इसमें कोई आशंका वाली बात है। तो फ्रिक्शन का मतलब कितना हो गया, आपने कहा डिस्टेंस ट्रेवल्ड की कहानी हो, पक्का हंड्रेड परसेंट। आपने कहा सर एकदम हंड्रेड परसेंट। मैंने कहा work done by friction on block, ये हमने निकाल लिया। अब नेक्स्ट पॉइंट पर आ जाइए। पॉइंट आता है कि WORK डन क्या फ्रेम डिपेंडेंट है या इंडिपेंडेंट ऑफ फ्रेम है। मैंने कहा बिल्कुल, देखो फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट होता है और डिस्प्लेसमेंट एक फ्रेम डिपेंडेंट क्वांटिटी है, तो WORK डन भी एक फ्रेम डिपेंडेंट होता है। तो याद रखिएगा work done by a force on a block is frame dependent. ये फ्रेम डिपेंडेंट होता है, बिल्कुल सच्चाई है, इसमें कोई डाउट नहीं है। जैसे आप अगर यहां पर देखते हैं, एक पर्सन को यहां पर खड़ा करते और एक एलिवेटर अंदर की तरफ होता, इस मास एम पर बात करते, इस पर नॉर्मल रिएक्शन ऊपर की तरफ लग रहा होता। तो अगर इस ब्लॉक की बात करते तो यहां पर एक ऑब्जर्वर ए हो गया, एक ऑब्जर्वर बी हो गया, एक चिंगू है, एक मिंगू है, हे एक चिंटू मिंटू कर लेते हैं, चिंगू और मिंगू कर लेते हैं, जो मन करे वो कर लो, यहां पर ए और बी मान लेते हैं। तो अगर मैं ए से पूछूंगा तो ए तो बोलेगा सर देखो ये पार्टिकल यहां से उठ के यहां तक गया, इसका डिस्प्लेसमेंट डी हुआ है। तो ए के हिसाब से work done on block, on block, block, block पर वर्क डन ऑन ब्लॉक किसके द्वारा, नॉर्मल, बाय नॉर्मल कितना होगा? आप बोलेंगे अगर हम यहां पर विद रिस्पेक्ट टू ए बात करते, किसके रिस्पेक्ट में बात करते बेटा, ए के रिस्पेक्ट में बात करते, तो हम क्या बोलते, हम क्या बोलते, हम क्या बोलते? आप बोलते सर नॉर्मल का वर्क डन एन इंटू इसके रिस्पेक्ट में जो डिस्प्लेसमेंट हुआ है वो भी ऊपर की तरफ हुआ है, नॉर्मल भी ऊपर की तरफ लिखा है, तो N into D into cos zero degree होता। बट यही क्वेश्चन अगर मैं अंदर बी से पूछ लेता, work done by normal with respect to B, अगर मैं बी के रिस्पेक्ट में पूछता तो बी वाला क्या बोलता? बी बोलता सर ये तो ब्लॉक हिला ही नहीं, ये तो मेरे बगल में रखा हुआ है, जब से देख रहा हूं तब से मेरे बगल में हिल ही नहीं रहा, मैं तो बोल रहा हूं हिल जा, ये हिलता ही नहीं है। और अगर ये नहीं हिल रहा मतलब इसका डिस्प्लेसमेंट कितना है बच्चा, इसका डिस्प्लेसमेंट हो गया शून्य के बराबर, और अगर इसका डिस्प्लेसमेंट जीरो के बराबर हो गया तो मैं बोल सकता हूं नॉर्मल इंटू जीरो हो जाएगा। तो एक पर्सन इसको बोलेगा जीरो और एक पर्सन बोलेगा एन इंटू डी। तो मतलब वर्क डन जो है वो है तो फ्रेम डिपेंडेंट क्वांटिटी, और वह निर्भर करेगा कि आप किसके रिस्पेक्ट में देख रहे हैं। लेकिन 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 यहां पर एक, एक छोटा सा क्रक्स और है, और वो क्या, ये बात तो सही है फ्रेम डिपेंडेंट है किसी एक ब्लॉक पर, लेकिन अगर मैं net work done by a force की बात करूं, किसी एक फोर्स के द्वारा किया गया नेट वर्क डन, आपने कहा मतलब, मैंने कहा बेटा नॉर्मल सिर्फ इस पर थोड़ा लगा है, नॉर्मल इस नीचे भी तो लगा है, नॉर्मल ने काम एलिवेटर पर भी तो किया है, राइट। तो आप अगर बोलते कि भैया वर्क डन बाय नॉर्मल का दूसरा जो पेयर है work done by normal on elevator, तो अगर आप एलिवेटर पर पूछते तो आप ये बोल सकते थे कि अगर ये बड़ी सी एलिवेटर है तो सर इसने नॉर्मल नीचे लगाया और डिस्प्लेसमेंट ऊपर की तरफ हुआ। तो अगर मैं इसको पूछता with respect to A, A के रिस्पेक्ट में, तो ए बोलता सर नॉर्मल नीचे की तरफ लगा है, डिस्प्लेसमेंट ऊपर की तरफ हुआ है, तो ये हो जाएगा N into D into cos of 180 degree, तो ये हो जाएगा माइनस का एन इंटू डी, जबकि work done by normal on elevator with respect to B अगर बोलते तो आप बोलते सर ये तो अंदर वाला बोलता बी, सर एलिवेटर भी तो नहीं हिली ना मेरे रिस्पेक्ट में, मैं भी एलिवेटर में खड़ा हूं, वहीं पर खड़ा हूं ना, एलिवेटर हिल रही ना मैं हिल रहा हूं, सब लोग शांति से खड़े हुए, आप पता नहीं क्यों पूछ रहे हो क्या WORK डन होगा। तो आप बोलेंगे सर डिस्प्लेसमेंट तो एलिवेटर का भी जीरो है, तो ये एन इंटू जीरो बोलेगा। लेकिन अगर आप नेट WORK डन की बात करोगे दोनों से, तो आप बोलेंगे नेट WORK डन इसका पॉजिटिव होता है, इसका निगेटिव होता है, तो net work done by the normal in both of the frames is is zero. तो एक बात याद रखिएगा, क्योंकि जल्दी से समझनी है कि नेट WORK डन जो होगा W net by normal is zero in both A and B frame. तो अगर नेट WORK डन की बात की जाए, नॉर्मल के द्वारा किए गए नेट WORK डन की बात की जाए जिसमें एक्शन और रिएक्शन पेयर दोनों का WORK डन देखा जाए, तो वह फ्रेम ऑफ रेफरेंस इंडिपेंडेंट हो जाता है। Work done by a force on a block, किसी एक ब्लॉक पर किसी भी फोर्स का किया गया WORK डन फ्रेम पर निर्भर करता है, लेकिन उस फोर्स के द्वारा किया गया नेट WORK डन जो होता है वह फ्रेम पर निर्भर नहीं करता है। तो WORK डन या net work done by action and reaction pair does not depend, does not depends upon the, किस पर निर्भर नहीं करता है, does not depend upon the frame of reference. इसको जरा लिख लीजिए। मैंने कहा बहुत बढ़िया, क्या ये बात क्लियर होती है? मन में कोई शंका, कोई आशंका? ओहो जल्दी से बोलेंगे भाई, पक्की बात। अच्छा भैया नेक्स्ट पॉइंट, तो वर्क एनर्जी थ्योरम हमको क्या बोलती है? अब भैया हमने WORK डन सीखा, देखो मेन बवाल खत्म, अब बेसिक चीजें, इस पर एप्लीकेशन है। तो net work done, work energy theorem क्या बोलती है कि किसी भी ब्लॉक पर किया गया नेट WORK डन जो होगा वह उसकी चेंज इन काइनेटिक एनर्जी के बराबर होता है, राइट। क्या होता है? Net work done, net work done on a block is equal to change in kinetic energy of the block. इस पर ही हम बातचीत कर रहे होते हैं। और यहां पर हमारे पास बहुत इंपॉर्टेंट सा एक कंसेप्ट निकल के आता है, जरा वो ध्यान से देखिएगा। अगर कई बार इफ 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 बेटा ध्यान से देखना, इसका उपयोगिता सबसे ज्यादा क्या है। अगर आपको फोर्स ना दिया जाए, आपको नेट WORK डन पूछा जाए, तो हम बहुत बार इस पोर्शन का भी उपयोग कर सकते हैं। अगर if velocity as function of time, acceleration as function of time या force as function of time given हो, ऐसे हम लोगों ने बहुत सारे क्वेश्चंस किए हुए। जब भी आपको फंक्शन ऑफ टाइम के रिस्पेक्ट में वैल्यूज दे दी जाए, फोर्स, एक्सीलरेशन या वेलोसिटी, और आपसे पूछा जाए कि इस ब्लॉक पर नेट WORK डन कितना हो रहा है, तो जब भी आपको वेलोसिटी, एक्सीलरेशन या फोर्स दिया जाएगा टाइम के साथ, तो क्योंकि WORK डन में आपको चाहिए एफ डॉट डी आर, मतलब डिस्प्लेसमेंट के साथ वैल्यूज चाहिए, जो कि है एक बवाली काम, तो आप डायरेक्टली यहां पर अप्रोच करते हैं कि मैं इनिशियल और फाइनल काइनेटिक एनर्जी का डिफरेंस निकालूं। तो इस केस में, इस केस में don't calculate, don't calculate W, आपको नेट WORK डन नहीं कैलकुलेट करना है, ना ही नेट एक्सेलरेशन कैलकुलेट करना है, इसको मत करो। किसको करो? सिर्फ यहां से काइनेटिक एनर्जी का फंक्शन निकालो, आ, मतलब वेलोसिटी निकालो, final kinetic energy minus kinetic energy initial. और जब भी आपको ऐसी कोई सिचुएशन दे दी जाए, आप डायरेक्टली सिंगल लाइन में इनकी वैल्यूज को कैलकुलेट कर सकते हैं, राइट। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको कभी वीटी ग्राफ दे दिया जाए, वेलोसिटी टाइम ग्राफ, और आपको बोला जाए कि भैया पार्टिकल ऐसे ऐसे घूम के आ रहा है, तो आपसे बोला जाए प्रारंभिक और अंतिम इन दो पॉइंट के बीच में कितना WORK डन होगा। आपने बोला सर इस पॉइंट पर वेलोसिटी जीरो है, इस पॉइंट पर जो भी वेलोसिटी है वी नॉट. आपने दोनों की वेलोसिटी को देखा और आपने बता दिया कि सर इस पॉइंट और इस पॉइंट के बीच में अगर इसको टी नॉट बोल दें और इसको मैं टी वन बोल दूं, तो इन दोनों के बीच में कितना WORK डन हुआ। आपने बोला सर यहां पर वेलोसिटी और यहां पर वेलोसिटी कैलकुलेट कर लीजिए, आंसर निकाल लीजिए। तो वीटी ग्राफ दे दिया जाए, एक्सटी ग्राफ दे दिया जाए, एक्सेलरेशन टाइम की बात कर ली जाए, तो आप वी वेलोसिटी को निकालिए और वेलोसिटी के साथ चेंज इन काइनेटिक एनर्जी को रखिए, वो सबसे बेहतर मेथड होता है, रादर देन कि आप एक्सेलरेशन को निकालें, फिर फोर्स को निकालें और फिर उससे एफ डॉट डी आर की बात करें, वो कभी नहीं करनी चाहिए और वो आसानी से आपको निकल के आ जाएगा। क्या बोलो, चमका क्या, दिमाग में पिक्चर बनी क्या? कौन सी पिक्चर? कि भैया force as a function of time, velocity as a function of time, acceleration as a function of time, कुछ भी दिया हो तो हम प्रारंभिक का, का वेलोसिटी और अंतिम वेलोसिटी को निकालने पर यकीन रखेंगे और एक बार वो हमको आ गई तो हम चेंज इन काइनेटिक एनर्जी निकाल के आंसर बाहर कर देंगे। बोलो हाँ या ना? बोलो पक्की बात है, एकदम पक्की बात। आपने कहा सर एकदम पक्की बात। मैंने कहा फिर आते हैं हमारे पास कंजर्वेटिव और non conservative forces. Conservative forces को हम बोलते हैं अच्छे वाले फोर्सेस। क्या बोलते हैं बेटा? अच्छे वाले फोर्सेस। अच्छे वाले फोर्सेस का मतलब क्या होता है? ये जो भी काम करते हैं इसको रिकवर किया जाता है। क्या कर सकते हैं बेटा इसको? रिकवरेबल WORK, WORK होता है, इसको बोलते हैं रिकवरेबल WORK. आपने कहा सर बहुत अच्छा, जैसे मैंने कहा इसको ऊपर उछाला, देखो वापस आ गया, मतलब जितना काम ऊपर किया था उतनी वापस आके काइनेटिक एनर्जी हमको मिल गई, मतलब WORK डन हो गया, मतलब मजा आ गया। ओहो, इसके बाद क्या होता है? आपने कहा सर इसके बाद इनके द्वारा किया गया WORK डन इंडिपेंडेंट होता है। किससे इंडिपेंडेंट होता है? अरे पाथ से होता है। अच्छा, मतलब किसी भी रास्ते जाओ WORK डन होगा समान। अच्छा सर ओके, फिर क्या होता है? Work done in a close loop, in a close loop, किसी भी क्लोज लूप में किया गया WORK डन कैसा होगा? जीरो होता है। मतलब जहां से शुरू किया वापस वहीं पे खत्म कर दोगे तो नेट WORK डन जो होगा वो जीरो के बराबर आ जाएगा। याद रखिएगा नेट WORK डन जो होगा वो जीरो के बराबर आ जाएगा। आपने कहा सर ये भी समझ में आता है। मैंने कहा सर अगर चेक करना है तो इसको हम बोलते हैं डेल क्रॉस एफ को अगर हम जीरो कर दें, this is the condition of conservative force, इसको बोलते हैं कर्ल का जीरो होना।
राइट। अगर हम इसको फॉर टू डायमेंशन फोर्स की बात करें, फॉर टू डी फोर्सेस हम लोग बोल सकते हैं differentiation of F Y with respect to x minus differentiation of F x with respect to y, it should be equal to zero. अगर दो डायमेंशन फोर्स है तो हम इसको जीरो के बराबर बोल सकते हैं। This is the condition of conservative forces. Non conservative forces होते हैं जैसे गंदे वाले फोर्सेस। कौन कौन से हैं ये गंदे वाले फोर्सेस? आप याद रखिएगा गंदे वाले फोर्सेस हैं कौन कौन से, जैसे हैं फिश का, अरे याद है इसको हम लोग बोलते हैं राक्षस। अरे कौन सा राक्षस? फ्रिक्शन, विस्कस और एयर ड्रैग। अरे याद आ रहा है इस राक्षस का नाम? कमेंट करके बताओ क्या था इस राक्षस का नाम। इस राक्षस का नाम कमेंट करके जल्दी से सारे प्रयास। ओके, गंदे वाले फोर्सेस क्या करते हैं सर? ये एनर्जी को खा जाते हैं। कैसे सर? आपने रगड़ा, हाँ रगड़ा तो सर ये आपकी मस्कुलर एनर्जी को हीट के फॉर्मेट में उड़ा दिया। सर मतलब क्या हुआ? मैंने कहा देखो बेटा, कभी यहां से खिसक के ऊपर से खिसक के नीचे आओ, क्या होता है जब आप यहां नीचे पहुंचते तो आपकी तशरीफ क्या होता है? ये जब आपके, अरे यार ये भूल गए क्या है ये, स्टेयर्स हैं। स्टेयर्स के बगल में आपने बचपन में कई बार ऐसा एक्सपीरियंस किया होगा कि जब आप स्टेयर्स के बगल में खिसकते हुए नीचे की तरफ आते हैं तो नीचे आते आते आपकी तशरीफ काफी गर्म हो जाती है। मतलब यहां पर फ्रिक्शन ने हीट एनर्जी में डिसिपेट कर दिया और आपकी जो मैकेनिकल एनर्जी थी उसको उसने डिसिपेशन में डाल दिया। लेकिन क्या ऐसा हो सकता है कि अगर मैं यहां पर आग लगा दूं और मैं बोलूं बेटा यहां पर बैठ जाओ तो क्या तुम ऊपर चले जाओगे? इसको बोलते हैं नॉन रिकवरेबल फॉर्मेट। मैं ये नहीं कह सकता हूं कि मैं हाथ ऐसे ऐसे कर रहा हूं तो मेरे हाथ में गर्मी आ रही है, लेकिन मैं ये नहीं बोल सकता हूं कि अपने हाथों को अगर मैं आग के आगे रख दूंगा तो हाथ चलने लग जाएंगे। ये कहना गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इसको रिकवर नहीं किया जा सकता, इट इज नॉन रिकवरेबल। इसीलिए इसको बोलते हैं गंदे वाले फोर्स। क्या बोलते हैं? गंदे वाले force, non recoverable. Work done in close loop is not zero. Work done is path dependent. बस, क्या बात समझ में आती है? एकदम पक्की बात, एकदम सच्ची बात। कॉमन कंजर्वेटिव फोर्सेस कौन कौन से होते हैं? कॉमनली जो कंजर्वेटिव फोर्सेस हमारे पास होते हैं, सॉरी, जो हमारे पास कंजर्वेटिव फोर्सेस होते हैं, याद रखिएगा, सॉरी यहां पर कंजर्वेटिव फोर्सेस जो कॉमन हमारे पास होते हैं, कंजर्वेटिव फोर्सेस कौन से जो कॉमनली हमारे पास होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? जो कंजर्वेटिव फोर्सेस कॉमनली हमारे पास है वो मेजरली जो हम बोलते हैं वो पहला होता है ग्रेविटेशन वाला, और दूसरा होता है बेटा हमारे पास कौन सा, इलेक्ट्रोस्टैटिक, और तीसरा होता है हमारे पास बेटा इलास्टिक, तो हम बोलते हैं स्प्रिंग।
ये तीन फोर्सेस ऐसे हैं जो हमारे पास स्टैंडर्ड कंजर्वेटिव फोर्सेस के फॉर्मेट में काउंट किए जाते हैं। और तीसरा हम बोल देते हैं जो भी कांस्टेंट फोर्स हो उसको भी आप कंजर्वेटिव मान के सारी कैलकुलेशन कर सकते हैं, तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं आती है। तो जितने भी कांस्टेंट फोर्स होते हैं वो कंजर्वेटिव इन नेचर होते हैं। और तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी ये होती है, conservative forces are central in nature. Conservative forces are central in nature मतलब एक बिंदु की तरफ पॉइंटेड होते हैं। Forces are central in nature. आपने कहा सर बहुत अच्छा, कैसे होते हैं? सेंट्रल इन नेचर, एक बिंदु की तरफ लग रहे होते हैं। अगर एक बिंदु की तरफ लग रहे होते हैं तो ऐसे फोर्सेस को आप कंजर्वेटिव फोर्स की कैटेगरी में डाल सकते हैं। ये बेसिक आइडेंटिफिकेशन है कंजर्वेटिव फोर्सेस का जो आपको दिमाग के अंदर रखना है मेरे बच्चों। आपने कहा सर बहुत अच्छा, फिर क्या? पोटेंशियल एनर्जी। पोटेंशियल एनर्जी कितने तरीके की? गुड, पोटेंशियल एनर्जी तीन तरीके की। पहली हो गई ग्रेविटेशन पोटेंशियल एनर्जी। कैसी हो गई? Gravitational potential energy. अब ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी की बात करें तो फॉर पॉइंट मास अगर बात की जाए तो हम सभी ने पढ़ा पोटेंशियल एनर्जी बराबर क्या होता है, du बराबर माइनस का फोर्स कंजर्वेटिव डॉट dr। मतलब जो पोटेंशियल एनर्जी होती है that is the negative of work done by conservative force. क्या है बेटा? F conservative dot dr। तो जो पोटेंशियल एनर्जी है that is change in potential energy is equals to negative of the work done by the conservative forces. इसके माध्यम से हम लोगों ने तीन मेजर पोटेंशियल एनर्जी को डिफाइन किया। पहली ग्रेविटेशन, तो पॉइंट मास की बात करें on earth surface, earth surface पर जहां पर हम जी की वैल्यू को कांस्टेंट मानते हैं तो हमने पोटेंशियल एनर्जी को डिफाइन किया है U is equals to या delta U is equals to M G H. H is defined from, अगर हम यहां पर बात करें तो अगर हम यहां पर एक जीरो पोटेंशियल लाइन डिफाइन करते हैं, ये हमारे ऊपर है कि हम कौन सी जीरो पोटेंशियल लाइन डिफाइन करते हैं, वहां से जहां पर हमारा ऑब्जर्वर होता है सामान्यतः उसको हम जीरो पोटेंशियल लाइन बोलते हैं, और वहां से एच हाइट ऊपर अगर कोई भी मास एम रखा है तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी को हम बोलते हैं एम जी एच। क्या बोलते हैं बच्चे? एम जी एच। क्या बोलते हैं मेरे बच्चों? M G H. अगर हम यहीं पर बात करें किसकी? कंटिन्यूअस मास की। किसकी बात करें बेटा? कंटिन्यूअस मास की बात करें। कंटिन्यूअस मास की बात करें तो हम बोल सकते हैं वो उसका सेंटर, जैसे एक रॉड ये रखी हुई है, इसका मास m है, या एक चेन लटकी उसका मास m है, और आपने इसको जीरो पोटेंशियल लाइन मान लिया। क्या मान लिया बेटा? जीरो पोटेंशियल लाइन। तो यहां पर हाइट हम किसकी लेते हैं? सेंटर ऑफ मास की हाइट हम लोग लेते हैं। तो जो पोटेंशियल एनर्जी डिफाइन की जाएगी that is m into g into height of centre of mass from zero potential line. तो जीरो पोटेंशियल लाइन मतलब जहां पर हम u को शून्य मानते हैं, क्योंकि u एक रिलेटिव क्वांटिटी है तो याद रखिएगा उसको हम लोग एक जीरो पोटेंशियल लाइन डिफाइन करते हैं, जिसके रिस्पेक्ट में हम बाकी पोटेंशियल एनर्जी को लिखते हैं।
तो पोटेंशियल एनर्जी एक रिलेटिव क्वांटिटी है, बल्कि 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 चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी एक frame of reference independent quantity. जैसे WORK डन की बात की थी, WORK डन एक ब्लॉक पर तो फ्रेम डिपेंडेंट होगा, but net work done frame independent रहेगा। उसी तरीके से चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी जो होगा वह भी independent of frame of reference रहता है। नेक्स्ट आती है हमारे पास स्प्रिंग एनर्जी। स्प्रिंग के अंदर जो पोटेंशियल एनर्जी स्टोर होती है, स्प्रिंग पोटेंशियल एनर्जी है, इसको हम लोग बोलते हैं elastic potential energy. That is very simply defined as, अगर स्प्रिंग के अंदर हमने किसी भी ब्लॉक को रखा, टंग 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 टंग, मास एम, इसके पास अगर कोई इलोंगेशन आ गया, टंग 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 टंग, क्या आ गया जल्दी से बोलो। अगर इसकी स्प्रिंग को हमने खींच के एक्स लंबा कर दिया तो भैया इसका इसका एक्स का इलोंगेशन हो या एक्स का कंप्रेशन हो, एनर्जी हम मानते हैं जब पार्टिकल अपनी रिलैक्स पोजीशन पर होता है, इस पोजीशन पर स्प्रिंग की एनर्जी को शून्य माना जाता है, और जब उसमें एक्स इलोंगेशन हो जाता है तो स्प्रिंग के अंदर स्टोर्ड एनर्जी को लिखा जाता है half of K X square. This is the energy stored in the spring when it is x elongated और x compressed from the mean position. और मीन पोजीशन पर एनर्जी कैसी होती है? शून्य होती है। तो स्प्रिंग की मीन पोजीशन पर एनर्जी जीरो और एक्स इलोंगेशन या एक्स कंप्रेशन पर जो एनर्जी होती है वो हाफ के एक्स स्क्वायर के बराबर हो रही होती है। ये बात हमको दिमाग में रखनी है। अब आता है गेम ऑफ इक्विलिब्रियम्स। अगर एनर्जी डिफाइन है तो इक्विलिब्रियम कैसे होंगे? तो इक्विलिब्रियम बेटा बेसिकली तीन तरीके के होते हैं। हम सभी ने देखा F बराबर क्या हो गया, माइनस का du upon dx। तो अगर आपको कोई भी पोटेंशियल एनर्जी कर्व दे दिया जाए, वहां पर अगर हम बात करें और पोटेंशियल एनर्जी कर्व के थ्रू हम इक्विलिब्रियम्स की बात करें, तो हमको पता है इक्विलिब्रियम पॉइंट वो वाला पॉइंट जहां पर नेट फोर्स कैसा होता है, जीरो। तो एफ नेट बराबर जीरो, उसको हम बोलते हैं इक्विलिब्रियम पॉइंट। क्या बोलते हैं बच्चों? इक्विलिब्रियम पॉइंट। और जहां पर भी इक्विलिब्रियम पॉइंट आता है वहां पर नेट फोर्स जीरो होता है। अगर हम इसकी बात करें मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, किसकी बात करें? अगर हम बात करें पोटेंशियल एनर्जी और डिस्प्लेसमेंट कर्व की, तो इसका जो स्लोप होता है du by dx, इसका निगेटिव स्लोप फोर्स को दर्शाता है। मतलब जहां पर स्लोप जीरो, यहां पर फोर्स भी जीरो। तो ये पॉइंट कैसे है? ये इक्विलिब्रियम पॉइंट है। कैसे है? इक्विलिब्रियम पॉइंट है। अगर यहां पर देखेंगे तो यहां पर स्लोप पॉजिटिव है, यहां पर स्लोप पॉजिटिव है। अच्छा हाँ सर, यहां स्लोप पॉजिटिव है तो फोर्स कैसा होगा? निगेटिव हो जाएगा। Force minus of the slope होता है। तो याद रखिएगा फोर्स यहां निगेटिव होता है। तो जहां फोर्स जीरो वो होते हैं पॉइंट्स ऑफ इक्विलिब्रियम, और इक्विलिब्रियम होते हैं दो नहीं तीन। इक्विलिब्रियम का मतलब क्या हो गया? पहला होता है बेटा स्टेबल इक्विलिब्रियम, दूसरा होता है अनस्टेबल इक्विलिब्रियम, और तीसरा होता है न्यूट्रल इक्विलिब्रियम।
स्टेबल इक्विलिब्रियम का मतलब होता है अगर पार्टिकल को अपनी उस पोजीशन से थोड़ा बहुत खिसका दिया जाए तो पार्टिकल अपनी मीन पोजीशन को वापस से रीगेन कर ले। क्या करे? वापस से रीगेन कर ले। इसको बोलते हैं स्टेबल इक्विलिब्रियम, मतलब मिनिमा ऑफ यूएक्स कर्व। जो मिनिमा होता है पोटेंशियल एनर्जी डिस्प्लेसमेंट कर्व का, वो क्या होता है अपना, it is defined as minima is called as stable equilibrium. मतलब उसके इधर जाएगा पार्टिकल तो इस पर फोर्स इधर की तरफ लग जाएगा, और इसको आगे बढ़ाएंगे तो फोर्स पीछे की तरफ लगेगा। तो अगर हम यहां पर बात करें, अगर पार्टिकल को अपनी मीन पोजीशन से थोड़ा बहुत छेड़ा जाता है और वापस वो अपनी पोजीशन को रीगेन कर लेता है, ऐसी पोजीशन को बोलते हैं stable equilibrium position. Unstable equilibrium position की बात करें तो it is somewhere like this कि अगर पार्टिकल को अपनी पोजीशन से थोड़ा बहुत भी छेड़ा गया तो ये पार्टिकल अपनी पोजीशन से उतर के नीचे आ जाएगा, मतलब पार्टिकल अपनी इक्विलिब्रियम पोजीशन को छोड़ देगा और उसको छोड़ के आ जाएगा। ऐसे पॉइंट्स होते हैं मैक्सिमम वाले पॉइंट, जैसे आपको देखने से भी क्लियरली दिखाई पड़ता है कि यहां पर छोड़ेंगे तो वापस ऑसिलेट करेगा और यहां से गिर जाएगा, तो क्लियर होता है कि जो मैक्सिमा है that is called as maxima of UX curve is unstable. अगर आप देखें तो आप यहां प्रूफ भी कर सकते हैं। यहां पर फोर्स निगेटिव, देखो फोर्स कैसा है, निगेटिव, मतलब इधर करोगे तो फोर्स इधर की तरफ लेके चला जाएगा। यहां पर देखिए तो स्लोप कैसा है गुड्डा, अगर आप यहां पर देखेंगे तो स्लोप कैसा है, आपने कहा स्लोप निगेटिव, अगर यहां पर स्लोप निगेटिव तो यहां पर फोर्स पॉजिटिव होगा, तो आपने बोला फोर्स पॉजिटिव में लग जाएगा। तो अगर पार्टिकल यहां से इधर गया तो इधर चला जाएगा, इधर गया तो इधर चला जाएगा, तो पार्टिकल को अवे फ्रॉम द पोजीशन खींच लिया जाता है और ऐसी पोजीशन को बोला जाता है इक्विलिब्रियम पोजीशंस। क्या बोलते हैं, सॉरी, एक ऐसे पोजीशन को बोलते हैं अनस्टेबल इक्विलिब्रियम। और अगर यही वाला ग्राफ, अगर यही वाला ग्राफ यहां जाके कुछ फ्लैट हो जाए तो इसके नेबरिंग एटम्स भी या नेबरिंग पोजीशन भी एक इक्विलिब्रियम पोजीशन है, मतलब जहां पर फोर्स जीरो है, ऐसे को बोलते हैं न्यूट्रल इक्विलिब्रियम। क्या बोलते हैं बच्चे? Neutral equilibrium. जब neighbouring positions are also equilibrium position, तो क्या हो जाता है, neighbour is also equilibrium position. आपने कहा सर बिल्कुल ठीक बात है। नेक्स्ट पॉइंट पर आ जाते हैं, पोटेंशियल एनर्जी कंटिन्यूअस बॉडी की तो डिफाइन कर दिया, सॉरी। हाँ, वर्टिकल सर्कुलर मोशन की बात करते हैं, छोटा सा पॉइंट जल्दी समझना है। वर्टिकल सर्कुलर मोशन की कंडीशंस को हम लोगों ने समझा था बेटा। पहले दो कंडीशंस की अगर यहां पर एक, अगर ये स्ट्रिंग हो, रस्सी हो, रोप हो, इस कंडीशन पे क्रिटिकल वेलोसिटी जो डिफाइन की जाती है सबसे टॉप मोस्ट पॉइंट पर वी मिनिमम जो होनी चाहिए, जिसको हम बोलते हैं critical velocity, that is under root of G R in this condition. या फिर अगर हम बात करें बेटा कोई लूप है, क्या है बेटा, कोई लूप है, कोई लूप है, तो और लूप के टॉप मोस्ट पॉइंट पर बात की जाए तो इस पार्टिकल को अगर ये पोजीशन यहां से नहीं छोड़नी, नीचे नहीं गिरना है, तो इसके लिए मिनिमम वेलोसिटी जो होनी चाहिए अंडर रूट जी आर होती है। तो for not slacking the rope, ये स्ट्रिंग यहां ऊपर जाए और ये बॉल यहां से नीचे ना गिरे, रस्सी स्लैक ना करे, इसकी कंडीशन होती है कि top most point of velocity under root G R के बराबर होनी चाहिए। For this condition V at the bottom जो होना चाहिए, minimum velocity to complete the circle, it is under root of five G R. Same here, यहां पर भी under root of five G R के बराबर होता है, राइट। तो अगर इस कंडीशन में बात की जाए तो हम बोल सकते हैं कि अगर velocity under root five G R से ज्यादा है तो पार्टिकल सर्कुलर मोशन कंप्लीट कर लेगा, अगर कम है तो सर्कुलर मोशन कंप्लीट नहीं कर पाएगा, राइट। आपने कहा सर बिल्कुल ठीक है। यहां पर तीन कंडीशंस आती हैं। अगर velocity greater than under root five G R है, अगर particle greater than under root five G R है या इक्वल है, particle will complete circle, particle will complete vertical circular motion. अगर velocity under root five G R से छोटी है और रूट टू जी आर से बड़ी है, तो इस कंडीशन में अगर हम बात करते हैं तो particle will leave the circle, इसको बोलते हैं condition of leaving, particle will leave the circle. अगर एक बॉल को यहां से छोड़ा गया, अगर इसकी वेलोसिटी, बेटा ध्यान से देख लीजिएगा, अगर इसकी वेलोसिटी गुड्डा टंग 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 टंग, हाँ भाई इधर आ जाओ, अरे भाई इधर चलो, अगर इसकी velocity under root two G R से कम होगी तो पार्टिकल लोअर हेमिस्फीयर में ऑसिलेट करता है। अगर रूट टू जी आर से ज्यादा हो गई तो पार्टिकल कहीं, मतलब बॉटम मोस्ट पॉइंट को अगर मैं ए बोल दूं, इसको बी बोल दूं और इसको अपर वाले पॉइंट को सी बोल दूं, तो particle will leave the circle between B and C, B और सी के बीच में सर्कल को वो लीव कर देगा। कंडीशन ऑफ लीविंग क्या होती है बेटा? उस पॉइंट पर लीव करता है जहां पर टेंशन और नॉर्मल क्या हो जाए, जीरो हो जाए। अगर रस्सी से बंधा हुआ है तो टेंशन को जीरो होना है, अगर ब्लॉक के अंदर घूम रहा है तो नॉर्मल को जीरो होना है। जहां पर नॉर्मल जीरो हो जाता है या टेंशन जीरो हो जाता है, उस पॉइंट पर बॉडी अपने इस पॉइंट को, सर्कल को लीव कर देती है, सर्कल को छोड़ देती है। अगर velocity less than under root two G R हो जाए और ग्रेटर देन जीरो हो जाए तो इस कंडीशन पर पार्टिकल जो होता है वो लोअर हेमिस्फीयर में, लोअर सर्कल में ऑसिलेट करता है। Particle will oscillate in lower circle. Important बातें हैं जो कई बार क्वेश्चन पूछा गया है इन वर्टिकल सर्कुलर मोशन के केसेस में। वो क्वेश्चन जो बहुत बार आया है वो कैलकुलेशन ऑफ टेंशन और नॉर्मल किसी भी एंगल थीटा पर। तो एक बार जल्दी से इस पर बात कर लेते हैं। कैलकुलेशन ऑफ नॉर्मल और टेंशन।
सबसे पहले एनर्जी कंजर्वेशन बेटा इसके तीन स्टेप्स हमेशा याद रखिएगा, कभी भी इसमें कोई भी गड़बड़ नहीं करनी है। बिल्कुल बेसिक और बिल्कुल आसान सा गेम है, आसान से गेम को आसानी से खेलिए, कोई परेशानी नहीं आएगी। आपने किसी भी कंडीशन पर इस बॉल को फेंका, आपसे बोला जाए कि किसी भी सिचुएशन पे यहां पर या किसी भी सिचुएशन यहां पर, कैसे आप कैलकुलेट करेंगे क्या है नॉर्मल और क्या है टेंशन। दोनों कंडीशन, दोनों डायरेक्शन सेम रहने वाली है, चाहे नॉर्मल होगा तो भी इधर लगेगा, टेंशन होगा तब भी इधर लगेगा। तो मैं टी और एन दोनों एक साथ बता रहा हूं ताकि आप लोग आसानी से कर सकें। टी और एन दोनों एक तरफ हो जाएगा। अगर यहां से ये एंगल मान लेते हैं थीटा वन है और यहां पर वेलोसिटी कुछ आपने निकाल ली बाय एनर्जी कंजर्वेशन we one, तो मेरे प्यारे बच्चों याद रखिएगा यहां पर एम जी नीचे की तरफ होगा और अगर ये एंगल थीटा है तो ये वाला एंगल भी थीटा होगा, तो इधर की तरफ हो जाएगा m g cos theta. Tension T ऊपर की तरफ और सेंट्रीपिटल एक्सीलरेशन की तरह से देखें या सेंट्रीफ्यूगल एक्सीलरेशन, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की तरफ से देखें तो आप यहां पर बोल सकते हैं कि सेंटर की तरफ एक एक्सीलरेशन लगेगा, या आप बोल सकते हैं सेंटर से बाहर की तरफ एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लग जाएगा जिसकी वैल्यू हो जाएगी M V one square upon R. तो अगर आप यहां से टेंशन की वैल्यू की बात करते हैं, टेंशन एट पोजीशन ए, इसको ए पोजीशन बोलते हैं, टेंशन एट पोजीशन ए, ये कितना हो जाएगा बेटा, mg cos theta plus mb one square by r। ये हमेशा याद रखिएगा, यहां पर टेंशन जो होगा वो mg cos theta plus mv square by r होगा और यहां पर ये जो mg sin theta होगा यह इसको एक टेंजेंशियल एक्सीलरेशन दे रहा होगा and this is responsible for tangential acceleration. तो टेंजेंशियल एक्सीलरेशन हो जाएगा बेटा g sin theta in this situation या थीटा वन। सिमिलरली अगर हम यहां पर बात करते तो आप यहां पर देख सकते हैं, अगर मैं इसको ऊपर से एंगल ये थीटा टू ले लूं, राइट, तो आपको पता है यहां पर mg नीचे की तरफ होगा, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की तरह से देखोगे तो बाहर की तरफ, यहां पर वेलोसिटी मैंने यहां पर इसकी v2 मान ली, तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स हो जाएगा mv2 square by r, mg ये थीटा टू है तो ये एंगल भी थीटा टू हो जाएगा, इसका इधर की तरफ जो कंपोनेंट आएगा गुड्डा, this component is defined as mg cos of theta two. तो in this condition, this this position as B अगर मैं बोलूं तो टेंशन एट बी कितना हो जाएगा, तो आप बोलेंगे सर यहां पर m v square by r बाहर की तरफ होगा, m v two square by r minus m g cos theta हो जाएगा। तो बेटा tension at point B m g cos theta minus, और यहां पर बात करेंगे तो m v square by r plus m g cos theta हो जाएगा। इन दोनों ही सिचुएशन में सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि आप वेलोसिटी को कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी के माध्यम से कैलकुलेट करें और उसके बाद थीटा को प्रॉपरली पुट करके आंसर को आसानी से निकाला जा सकता है। ये क्वेश्चंस क्योंकि बहुत सारी वैरायटी पॉसिबल है, इसलिए कभी भी ऐसे फॉर्मूले की तरफ मत जाइएगा कि फॉर्मूला याद कर ले, क्योंकि कभी वो हॉरिजॉन्टल से फेंक देगा, कभी वो किसी और पोजीशन से फेंक देगा। तो हमेशा इन क्वेश्चंस पर किसी भी तरीके का कोई भी मेमोरी स्किल का उपयोग ना करें, सिंपल अपने कंसेप्ट के साथ चलें, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, राइट।
नेक्स्ट आ जाता है अपने पास, that is the game of power. Power का मतलब होता है rate of doing work. Power का मतलब क्या होता है बेटा मेरे? Rate of doing work. तो पावर दो तरीके से अपने को देखनी है बच्चे। अगर हम पावर की बात करें तो हम बोल सकते हैं that power is equals to, power का मतलब क्या है? WORK डन। तो D W by D T की बात करते हैं, तो अगर हम इससे बात करें तो पावर कितना आ जाता है? F dot V, where F is called as the force at that instant. इसको बोलते हैं इंस्टेंटेनियस पावर। तो याद रखिएगा यहां पर फोर्स भी कैसा, कैसा होता है? इंस्टेंटेनियस फोर्स इनटू वी क्या है? इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी। उस क्षण पर वेलोसिटी, उस क्षण पर फोर्स जो होगा, उनका कॉम्बिनेशन जो होगा वह उस क्षण पर दी गई पावर के बराबर होगा। इसी तरीके से पावर एवरेज की अगर बात की जाए, it is defined as delta W upon delta T. तो अगर पावर की बात की जाए, ये delta W upon delta T के बराबर हो जाती है। इसकी यूनिट की बात की जाए तो unit is defined as watt. याद रखिएगा इसकी यूनिट वॉट होती है, that is called as joule per second. कोई परेशानी वाली बात, कोई शंका वाली बात, कोई आशंका वाली बात? अच्छा, बस एक छोटा सा पॉइंट इसका लास्ट में और रहता है जिसको आपको दिमाग में बैठा लेना है। बोलो क्या आपने कहा सर देखो, अगर पावर की बात होती है, पंप, अगर कोई पंप आपने नीचे डाला, एच हाइट नीचे से आप पानी निकालते हैं और इसको बाहर आके थ्रो करते हैं विथ सर्टेन वेलोसिटी, तो बेटा यहां से जो रेट ऑफ मास फ्लो होता है dm by D T, that is called as rho A into V. इतनी तेजी से पानी यहां से बाहर आ रहा होगा, तो यहां पर जो पावर होती है, पावर ऑफ पंप जो डिफाइन किया जाता है, it is defined as dm by D T, मतलब rho A into V into G H, ये उसका ग्रेविटी के अगेंस्ट किया गया काम, प्लस उसको काइनेटिक एनर्जी में देने पे किया गया काम, rho A V into V square. तो this is the power of the pump given. ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जब एच नेग्लिजिबल हो जाएगा, एच इज नेग्लिजिबल, अगर यहां पर एच नेग्लिजिबल हो जाता है तो पावर ऑफ द पंप हो जाता है हाफ ऑफ रो ए। अगर हमें क्वांटिटी को डबल करना है तो वेलोसिटी को डबल करना पड़ेगा, पावर को आठ गुना करना पड़ेगा, राइट। तो यहां पर हो गया ये पावर ऑफ अ पंप।
Power of a pump. किसकी बात कर रहे हैं बच्चे हम लोग यहाँ पे? पावर ऑफ अ पंप की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं बच्चा? पावर ऑफ अ पंप की बात कर रहे हैं। पंप की पावर की बातचीत हम यहाँ पे कर रहे हैं, that is half of rho A V cube. इसमें कोई परेशानी? लास्ट छोटा सा पॉइंट, कई बार आपको पावर की वैल्यू दे दी जाती है, तो याद रखिएगा एफ डॉट वी को कैसे लिखा जाता है। अगर आपको बोला जाए पावर कांस्टेंट है, राइट, तो आपको पता है पावर की वैल्यू है एफ डॉट वी, और आपसे पूछा जाता है कि वेलोसिटी की टर्मिनोलॉजीज बताइए क्या होगा। तो बेटा यहां पर फोर्स को हम लिखते हैं एम इंटू ए, फोर्स क्या हो गया M into A into V, और बेटा यहां पर ए को लिखा जा सकता है v dv by D x, यहां पर ऐसे लिखते हैं, एक second, M A into V, और बेटा यहां पर ए को लिखने के होते हैं दो तरीके, ए बराबर आप लिख सकते हैं dv by D T और एक बार आप लिख सकते हैं ए बराबर v dv by D x. तो बेटा अगर आपको कभी भी बोला जाए कि पावर कांस्टेंट है, पावर किसी पर डिपेंडेंट है, तो आपसे पूछा जाए कि velocity as a function of time क्या होगा, kinetic energy as a function of time क्या होगा, displacement as a function of time क्या होगा, उसके लिए आपको डिफरेंशियल फॉर्मेट का उपयोग करना पड़ेगा। तो एक ही जगह आप इन दो वैल्यू का उपयोग कर सकते हैं, जिसके माध्यम से आप पावर की सारी कंडीशंस को निकाल सकते हैं कि क्या क्या कैसे कैसे दिया गया है। आप उसके करस्पॉन्डिंग एक्सीलरेशन और वेलोसिटी के रिलेशन को, आ, मतलब वेलोसिटी का टाइम के साथ, डिस्प्लेसमेंट का टाइम के साथ या काइनेटिक एनर्जी का टाइम के साथ रिलेशन आप इजीली डिफाइन कर सकते हैं। ऐसे क्वेश्चंस भी आपसे पूछे जा सकते हैं। तो एक्सेलरेशन की दो वैल्यूज dv by dt या v dv by dx, इसको आपको डिफाइन करना होगा। ठीक है, चलो, thank you, bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत। उम्मीद कर रहा हूं इस पावर के माध्यम से आपको एक रियल पावर मिलने वाली है और जिसके थ्रू आप लगभग कंप्लीट WORK पावर एनर्जी का अच्छे से रिवीजन कर पाए होंगे। और इस टॉपिक की इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है, तो जल्दी से अगर कोई भी टॉपिक ऐसा रह गया जो आपको कम समझ में आया है, क्विकली अपने नोट्स को देखो, फटाफट रिवाइज करो और फटाफट आ जाओ कि भाई कोई चीज छूट तो नहीं गई है कहीं पे। तो सब चीजों को यहां पर फटाफट रिकलेक्ट करिए और अपने आंसर को बता दीजिए। Thank you, bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत।